हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड अगर आपने पहली बार विजिट किया है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल भी सिलेक्ट करके रख लेना। एक और चैनल है हमारा फ्री Stock Market Classes। कल के दिन की बात करें तो इस चैनल के ऊपर एक इंटरेस्टिंग लेक्चर अपलोड होने वाला है, इसको भी सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देख लेते, ट्राई करूँगा सुबह ही कल के दिन इस चैनल के ऊपर लेक्चर अपलोड करने का। अगर नहीं हुआ तो शायद से थोड़ा सा लेट भी हो सकता है, तो इसलिए रिमाइंडर सेट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। फिलहाल अगर देखा गया आज के दिन एक लाल निशान देखने को मिला, ठीक है। बाजार में तो ये रंग चलता ही रहता है, लाल हरा, बट फिलहाल की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो हमारा बाजार हज़ार पॉइंट गिरा। सेंसेक्स निफ्टी की बात करें तो 200-300 पॉइंट गिरा, एक सवा परसेंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। अभी पोर्टफोलियो की साइज़ अगर कम होगी तो एक, एक परसेंट, दो परसेंट, चार परसेंट कुछ भी नहीं लगेगा, ठीक है। हाँ, बट पोर्टफोलियो की साइज़ अगर किसी की बहुत बड़ी होगी भाई तो उसको तो पता है भाई कि एक एक परसेंट, सवा परसेंट की गिरावट मतलब कितने बड़े बड़े झटके यहाँ पे लग जाते हैं, ठीक है। सो बाज़ार जो हम लोगों को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जैसे मैंने कहा कि बियर वाले हम लोग को इतने नज़र यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे थे, बट अभी थोड़ा थोड़ा हम लोगों को बियर की वापसी होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड जैसे कि उनको भी चाहिए भाई कॉन्फिडेंस, ठीक है। एंड फिलहाल अगर देखा गया बाजार में अगर हम लोग बात करें तो बियर का कॉन्फिडेंस बढ़ने वाली एक आप कह सकते हो खबर कह सकते हो, या फिर एक उनको एक बहुत अच्छा पैरामीटर मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। एंड वो पैरामीटर क्या है आप सभी लोगों को भी यहाँ पे पता ही है। यस, अमेरिकन बाजार की बात करें तो, तो अमेरिकन बाजार आपको पता ही है अगर कमज़ोर हो जाता है तो बियर वाले काफ़ी ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस के साथ मार्केट को तोड़ने की कोशिश कर देते हैं। वैसे भी अगर आप देख ही लोगे, जैसे मैंने वीडियो भी बनाया था कब, जब हम 13 टू 14 टाइम्स लगातार हरे निशान में ही चलते हुए जा रहे थे, क्लोजिंग करते हुए जा रहे थे, बट अल्टीमेटली हमारा मार्केट भी रुका कब, जब अमेरिकन बाजार गिरा था, आपको ये अच्छे से याद होगा। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा बियर वालों ने फुल कॉन्फिडेंस के साथ हमारे बाजार में गैप डाउन स्टार्ट किया। वहाँ पे भी बुल ने अच्छी कोशिश की थी रिकवरी करने के लिए, बट स्टिल हम 0.80% से डाउन ही क्लोज यहाँ पे हुए थे। सो अमेरिकन बाजार ज़बरदस्त बूस्ट देता है, कॉन्फिडेंस देता है। एंड फिलहाल अगर करंट सिचुएशन की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार आज के दिन वापस एक परसेंट ऑलमोस्ट डाउन देखने को मिल रहा है। मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ तभी तक की स्थिति आपको पता ही है भाई, ये 388, 288 भी हो सकता है, रिकवरी हो सकती है, 388, 488 भी हो सकता है और भी जा सकता है नीचे, ठीक है। तो ये चीज़ें चलती रहती है, ठीक है। हम तो यही प्रे करेंगे कि अगर रिकवर हो जाए तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि इन्वेस्टर के लिए तो वही एक अच्छी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है। NASDAQ की बात करेंगे तो NASDAQ की हालत और ख़राब देखने को मिल रही है, ढाई परसेंट नीचे, ठीक है। सो NASDAQ जब भी ख़राब हो जाता है आपको पता ही है, ये आईटी सेक्टर को काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज करवा देता है। सो आप देख सकते हैं अभी फिलहाल 2.59% की गिरावट, ट्रिपल फोर पॉइंट की गिरावट NASDAQ में देखने को मिल रही है। सो परसेंटेज थोड़ा सा बढ़ा है तो DOW JONES भी ब-, बड़ा होगा। यस, एक परसेंट को क्रॉस किया है, 410 पॉइंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। सो ग्लोबल मार्केट की बात करें दोस्तों तो अमेरिकन बाजार गिर गया, तो ग्लोबल मार्केट भी ठीक ही चल रहा था, बट जैसे अमेरिकन मार्केट गिर गया तो ग्लोबल मार्केट के ऊपर भी प्रेशर आ गया। आप जर्मनी का डैक्स देख सकते हो, डेढ़ परसेंट गिर गया, और डेढ़ परसेंट मतलब ऐसा नहीं गिरा था, आप चेक कर सकते हो कि बिल्कुल एकदम हरे निशान में चल रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम हरे निशान में आ भी चुका था, एंड उसके बाद जैसे अमेरिकन बाजार कोलैप्स हुआ तो ये भी हम लोगों को नीचे गिरते हुए देखने को मिला। मतलब वही बियर वालों का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है भाई कि अमेरिका अगर टूटा तो इसको भी यहाँ पे तोड़ देंगे। इसके ऊपर की थियरी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि क्यों ऐसा होता है करके, अमेरिका का बाजार इकोनॉमी इतनी शक्तिशाली क्यों है करके। सो आप देख सकते हैं जर्मनी के डैक्स में जो नज़ारा देखने को मिला, फुटसी में भी वही देखने को यहाँ पे मिल गया। एकदम क्लोजिंग के वक्त यहाँ पे वो भी प्रे कर रहे थे कि अमेरिकन बाजार ठीक ही यहाँ चले, तो नहीं, उन्होंने एकदम ज़बरदस्त गिरावट दिखा दी। तो जितना भी यहाँ पे इनका अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा था उसको तोड़कर नीचे ही ये चले गए, ठीक है। फ्रांस के बाजार के भी सेम स्थिति है, वन परसेंट की गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। तो ये तो हर किसी को पता है, अमेरिकन बाजार अगर दिक्कतों में आ जाता है तो पूरे दुनिया भर के बाजार में वो सिनेरियो देखने को मिल जाता है। What about our GIFT Nifty, तो गिफ्ट निफ्टी भी आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छा खासा हम लोग को ये भी लाल निशान में डाउन ही फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है, फिलहाल हम कह सकते हैं अमेरिकन बाजार ने वापस बियर वालों को एक जोश यहाँ पे मार्केट में क्रिएट करके दिया है और हमारे एडीआर भी हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। तो इन्फोसिस का एडीआर देख सकते हो डेढ़ परसेंट तक यहाँ पे नीचे बाईस डॉलर की हम बात कर रहे हैं, रुपी की नहीं। देन विप्रो का एडीआर भी near by one percent down धीमे धीमे जाते हुए देखने को मिल चुका है। एचडीएफसी बैंक का एडीआर ये भी वैसे आप देखोगे near by one percent down देखने को मिल रहा है। आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर तो दो सवा दो परसेंट नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। डॉक्टर रेड्डीज की अगर हम लोग बात करें, थोड़ा सा डिफेंसिव रहता है ये स्टॉक, तो वो भी लाल निशान में ही थोड़ा सा वर्क करते हुए देखने को मिल रहा है। सो अक्रॉस द काउंटर अगर हम बात करें हमारे इंडियन स्टॉक्स जो वहाँ पे देखने को मिल रहे हैं वो भी लाल निशान में चलते हुए देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो रही है, तो प्रॉब्लम ये है कि आज के दिन जो हमारा निफ्टी यहाँ पे गिरा था, ठीक है, तो हम डेफिनेटली कह सकते हैं हमारे जो इंटरनल दो बड़े रीजंस देखने को मिल रहे थे, ठीक है, उसी चीज़ के चलते यहाँ पे गिरा था। मतलब वही एसबीआई के ऊपर जो गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट देखने को मिली थी, पूरे फाइनेंस सेक्टर को डिस्टर्ब कर दिया। एंड जो सेकंड वाला रीज़न था SEBI का, उसको भी मैंने कवर यहाँ पे कर ही लिया है। तो इस चीज़ के चलते, ठीक है, बाजार ऐसे ही चलता है भाई, ठीक है, कोई भी खरीदेगा ऐसे ही नहीं खरीदता है, कोई बेचेगा ऐसे ही नहीं बेचता है, उसके पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है। पर ये हमारे इंटरनल ही कारण थे, because DOW JONES के फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर हमारा जब बाजार चल रहा था आप देख सकते हो इतना नहीं गिरा था, ठीक ही चल रहा था, बट अभी आप देख सकते हो फ्यूचर भी एकदम से टॉप से हम लोग को सडनली कोलैप्स होते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया। मतलब आप देखोगे फ्यूचर को प्रॉपरली तो हाई देखिए कितना था, फोर्टी वन थाउजेंड का था, एंड अगर लो देखोगे तो forty thousand three hundred, top से सेवन हंड्रेड पॉइंट फ्यूचर इतना स्टीफली हम लोग को नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं अमेरिकन बाजार ने वापस पूरे दुनिया भर के बाजार को यहाँ पे एक थोड़ा सा टेंशन यहाँ पे दे दिया है। ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया, हमारा जो मार्केट देखने को मिल जाता है उसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन फाइनेंस सेक्टर का होता है, एंड फाइनेंस सेक्टर पे ही आज के दिन हम लोग को अच्छा खासा प्रेशर देखने को मिला था। इसके पीछे का रीज़न भी पता है, निफ्टी के वेटेज भी अगर आप देखोगे तो क्लियर पिक्चर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। फाइनेंशियल सर्विसेज कितना है अभी भी रिवाइज होता रहता है, अभी फिलहाल 33 प्लस था, अभी 32 मतलब सेम 33 के आसपास हम लोग को कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है। तो फाइनेंस में डिस्टर्बेंस था वो गिरा, ठीक है। अभी प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रही है कि जो सेकंड नंबर पे बड़ा दिग्गज सेक्टर देखने को मिल जाता है वो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी सेक्टर, कितना है 14%। एंड जब भी जब भी NASDAQ में हम लोग को गिरावट देखने को मिल जाती है तभी तभी आईटी सेक्टर के ऊपर प्रेशर क्रिएट होना काफ़ी सिंपल यहाँ पे हो जाता है। सो अगर आईटी सेक्टर में भी अगर दिक्कतें अगर यहाँ पे हो जाएंगी तो आप सभी लोगों को पता है मंडे को थोड़ा और यहाँ पे हम कह सकते हैं बियर वालों के लिए ईजी चीज़ें यहाँ पे होना स्टार्ट हो सकती है। क्योंकि अगर हम इंडाइसेस वाइज अगर यहाँ पे चले तो आज के दिन तो नो डाउट जो बैंक वाले थे वो बहुत अच्छी तरीके से पिटे, खास करके सरकारी बैंक, बिकॉज उनके जो लीडर था एसबीआई उसके ऊपर नेगेटिव रिपोर्ट निकाल दी गोल्डमैन सैक्स ने कि इतना अभी कुछ अच्छा खास परफॉर्मेंस नहीं करेगा, जितना अच्छा था वो हो गया करके। एमएसएमई एग्रो लोन्स की बात करें तो वहाँ पे भी हम लोग को स्लिपेजेस देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, ग्रोथ ज़्यादा देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगी, तो बाकी प्लेयर्स भी हम लोग को गिरते हुए देखने को मिले। एंड उसी तरीके से प्राइवेट भी जो बैंक्स थे, ठीक है, फाइनेंशियल सर्विसेज वाली जो कंपनियां थी वहाँ पे भी सेम हम लोग को चीज़ें पास ऑन होते हुए देखने को यहाँ पे मिली थी। बट आप देख सकते हो जो सेकंड नंबर का सेक्टर था आईटी सेक्टर, वो फिर भी वन परसेंट के नीचे हम लोग को डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा था। बट फिलहाल जिस प्रकार से NASDAQ यहाँ पे गिर रहा है तो मंडे के दिन का सबसे बड़ा सरदर्द यही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जिस चीज़ के चलते जो बियर है उनका कॉन्फिडेंस हम लोग को और अच्छी तरीके से बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो डेफिनेटली बुल वाले भी अपनी साइड से पूरी तरीके से कोशिश करेंगे मार्केट को संभालने के लिए, ठीक है। एंड बुल के पास अगर देखा गया तो फिलहाल कौन सा अगर रीज़न है तो हम कह सकते हैं कि जो टॉप फाइव कंपनीज होंगे उन्हीं के पास वो देखेंगे, जैसे कि रिलायंस। बट रिलायंस आज के दिन ये भी लगभग दो परसेंट यहाँ पे डाउन था। बाकी अगर देखा गया टीसीएस और इन्फोसिस से मंडे के दिन उम्मीद करना ये तो काफ़ी मतलब, अ, ख़राब बात यहाँ पे रहेगी। H D F C bank and I C I C I bank के ऊपर ही यहाँ पे फोकस रखना पड़ेगा। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे कवर कर लिए। व्हाट नेक्स्ट में अगर देखा गया तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि अमेरिकन बाजार क्लोज कैसा होता है, ठीक है, क्योंकि अभी भी मार्केट क्लोज हो जाने के बाद के लिए काफ़ी समय यहाँ पे पेंडिंग है। एंड मार्केट में आपको पता है एक एक सेकंड में एक एक मिनट में चीज़ें पलट जाती है, ठीक है, दोनों तरफ से और भी गिरावट हो सकती है, रिकवरी भी यहाँ पे हो सकती है। तो इसलिए क्लोजिंग इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अगर क्लोजिंग अगर ऐसे ही अमेरिकन बाजार अगर एक परसेंट या उससे ज़्यादा अगर गिर जाता है तो बियर वालों का कॉन्फिडेंस और हम लोगों को अच्छी तरीके से बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि यूरोपियन बाजार में भी हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। तो चलिए जाते आते एक बार वापस अमेरिकन बाजार के दर्शन कर ही लेते हैं। कितना है, सेम वन परसेंट ही डाउन देखने को मिल रहा है NASDAQ. NASDAQ तो हम लोगों को यहाँ पे और ख़राब होते हुए देखने को मिल चुका है, अभी नियर बाय पौने तीन परसेंट के आसपास नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है, अगर सिचुएशन ऐसी रही, क्लोजिंग अगर ऐसी रही तो मंडे के दिन की अगर हम लोग बात करें, जैसे आपको बोला बियर वालों के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म वापस क्रिएट यहाँ पे हो सकता है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।